नमस्कार, मैं और राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर से। और बड़ी खबर की शुरुआत बीजेपी सांसद बृजभूषण से। जी हां, बृजभूषण के इस्तीफे को लेकर चर्चा चल रही थी। आप मेरे मॉनिटर स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो बच्चे हैं पहलवान, पहल, जो बच्चे पहलवानी करते हैं, विनेश फोगाट को आप देख रहे हैं। इसके अलावा वो तमाम बच्चे आप पीछे मेरे देख ही रहे हैं, ये बच्चे जो है भारत को रिप्रेजेंटेड करते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कुश्ती के मामले में। लेकिन यही बच्चे कह रहे हैं कि ये जो व्यक्ति है बृजभूषण, इन्होंने इनके साथ, इन बच्चियों के साथ यौन शोषण किया है। हालांकि तीन दिन से हम देख रहे हैं कि दिल्ली के जंतर मंतर पर लगातार प्रदर्शन जारी है। लगातार हम देख रहे हैं कि दिल्ली के जंतर मंतर पर ये जो बच्चे आप देख रहे हैं बैठे हुए और इंसाफ की गुहार कर रहे हैं। खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से भी उन्होंने गुहार लगाई थी, लेकिन बात नहीं बन पाई। लेकिन खबर सामने आती है कि फिलहाल वो अभी अध्यक्ष पद पर नहीं बने रहेंगे, यानी कि जो डब्ल्यूएफआई है उस पर जो बैठे हुए थे उस पर अभी ये फिलहाल नहीं बैठेंगे। अच्छा, ऐसे में उनके बेटे प्रतीक भूषण का बड़ा बयान सामने आया। प्रतीक भूषण का यह कहना है कि जो भी पहलवान है या जो भी आ, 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 जो खिलाड़ी हैं उनका वो सम्मान करते हैं, देश की हर उस संस्था का सम्मान करते हैं, सरकार का सम्मान करते हैं, इन पूरे बच्चों का पूरा सम्मान किया जाता है। उन्होंने कहा कि अभी वो इन इसी इस पूरे मामले पर कोई बयान नहीं देंगे, कोई औपचारिक बयान नहीं देंगे। उन्होंने कहा है कि छब्बीस देखिए बाईस तारीख को एक बैठक हो सकती है और उसके बाद जो एक औपचारिक बयान प्रतीक की तरफ से दिया जाएगा। हालांकि ये कहा जा रहा है कि बृजभूषण जो है उन्होंने कुश्ती करवाने के नाम पर बच्चों के साथ यौन शोषण किया और बाकायदा विनेश फोगाट और तमाम ये जो बच्चियां आप देख रहे हैं, इनका ये कहना है कि हमारे पास सबूत भी है, हम सबूतों के आधार पर बात करें। तो इस तरह की जो स्थिति इस वक्त बनी है जिसमें बृजभूषण पूरी तरह से फंस गया। अच्छा, ये वही बृजभूषण है जिनका बहुत बड़ा संबंध दाऊद के साथ माना जाता है। अयोध्या मामले में इनका बहुत चर्चा थी, बाबरी मामले में इनकी बहुत ज्यादा चर्चा थी, तो इतिहास इनका रहा है, विवादों से पुराना नाता। यही वो बृजभूषण है जिन्होंने एक बार मंच में झारखंड के अंदर देखने को मिला था कि एक पहलवान को जो है थप्पड़ जड़ दिया था। तो विवादों से इनका पुराना नाता रहा है। लेकिन अब जिस तरीके से ये जो बच्चे धरने पर बैठे हुए थे, फिलहाल इनका मन अभी शांत करवाया गया है क्योंकि उनसे जो है अध्यक्ष पद जो है अभी लिया गया। और आगे देखना होगा कि क्या बृजभूषण जो संस्था है, जिस संस्था की वो बात कर रहे थे, उस पर वो वाकई बने रहेंगे अध्यक्ष पद पर या फिर उनकी जगह किसी और को अध्यक्ष पद बनाया जाएगा। और अगर तमाम चीजें या सबूत निकलकर सामने आते हैं तो उसके बाद क्या बृजभूषण को जेल भी होगी, एक सबसे बड़ा सवाल रहेगा। और ऐसे में लगातार हम जो है वो काम कर रहे हैं इस पूरी खबर पर और जो भी अपडेट आ रहा है फटाफट लोगों तक, दर्शकों तक पहुंचाते चले जा रहे हैं। और जिस तरीके से दे, देखा जा रहा है कि भारत में खेल एक ऐसा खेल एक ऐसी चीज है जिसको आगे खुद सरकार बढ़ाने की बात करती है। नीरज चोपड़ा का अगर हम जिक्र कर ले, पीटी उषा का जिक्र कर ले, सानिया मिर्जा का जिक्र कर ले, बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स निकले हैं। तो देखिए, पहले खेल को महत्व दिया जाता था, लेकिन आज खेल की आड़ में जिस तरह से यौन शोषण जैसी चीजें हो रही हैं, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। अब आने वाले वक्त में देखना होगा कि क्या बृजभूषण के खिलाफ तमाम तरह की कार्रवाई होगी और जो बातें ये बच्चे बच्चियां कह रहे हैं, क्या वो बातें वाकई ठीक निकलेंगी। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक ले जा दीजिए, नमस्कार।